Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Sai Khushi creations. आज के वीडियो में मैं आप सभी को ये बताऊंगी कि आप लोगों को दिवाली पूजा किस तरीके से उठानी है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले तो आपको पूजा ग्रहण के समय में नहीं उठानी है, उसके बाद ही पूजा उठाई जाएगी। तो आपको माता की जो मूर्ति है, विष्णु जी की फ़ोटो सब अपने मंदिर में वापस से रख देने हैं। माता को जो आपने कौड़ी, कमलगट्टा ये सब चढ़ाया होगा, गोमती चक्र, तो कमलगट्टे तो आपको आप इन्हें उगा सकते हैं क्योंकि ये लोटस के बीज होते हैं। आप किसी भी पानी की जगह पर इसे डाल सकते हैं तो ये कमल उगाएगा। और इसके बाद जो कौड़ी और गोमती चक्र है वो हम लाल कपड़े में बांधकर तिजोरी में रख देते हैं। आप इन्हें अपने पूजा घर में भी रख सकते हैं। जो ये आठ अनाज हमने रखे हैं, ये आठ अनाज आप वापस से अपने किचन के अनाज में मिला दीजिए। मतलब चावल चावल में, मूंग दाल मूंग दाल के डब्बे में डाल दीजिए, क्योंकि ये भगवान का प्रसाद ही है। जो नवग्रह आपने बैठाए हों, अगर सुपारी भी रखी है तो वो आप पूजा के काम में या बाद में अगर आप वापस से नवग्रह पूजा बैठाएंगे, नवग्रह की स्थापना करेंगे तो उस पूजा में यूज़ में ले सकते हैं। और जो नीचे चावल हैं, जैसे भगवान के आसन के नीचे चावल, नवग्रह के नीचे, षोडश मातृका के नीचे, ये सब चावल जो है विसर्जित होंगे। आप छत पर डाल सकते हैं चिड़ियों के लिए प्रसाद के रूप में, चिड़िया चुग लेंगी। इसके बाद जो कलश स्थापना आपने करी होगी, कलश के नारियल को आप प्रसाद के स्वरूप में ले सकते हैं। कलश के जल को पौधों में डाल दीजिए और कलश के अंदर जो भी सामग्री है वो आप रख सकते हैं, नेक्स्ट कलश पूजा में काम आ जाएगी। इसके बाद जो आपका अखंड दीपक होगा, अखंड दीपक आपको खुद से नहीं बुझाना है। जब अखंड दीपक खुद शांत हो जाएगा तो आप बाद में इसे रख सकते हैं। इसके बाद बाकी जो पान, इलायची, जैसे हमने यहाँ पान और इलायची और लौंग का प्रसाद अर्पित किया है, ये आप प्रसाद के रूप में खा सकते हैं। लौंग मसालों में मिक्स कर सकते हैं, इलायची चाय में डाल सकते हैं और जो भी भोग प्रसाद आपने अर्पित किया होगा सब आप खा सकते हैं। और बाकी सारे फूल ये सब आप विसर्जित कर सकते हैं या खाली मिट्टी में डाल सकते हैं। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल Sai Khushi Creations को ऐसे और वीडियोस के लिए ज़रूर से सब्सक्राइब करें। Thank you very much for watching. Please like, share, subscribe. Thank you.